दोस्तों, इस वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को समझाने जा रहा हूं। ये प्रश्न आपकी पाठ्य पुस्तक से लिए गए। निम्न में से किस यौगिक का द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होता है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है। HCl, क्लोरीन की विद्युत ऋणता हाइड्रोजन से अधिक होती है, तो बंध में उपस्थित दोनों इलेक्ट्रॉन क्लोरीन परमाणु के समीप आ जाते हैं और क्लोरीन पर थोड़ा ऋणावेश और हाइड्रोजन पर थोड़ा धनावेश आ जाता है। यहाँ पर दो ध्रुव बन जाते हैं, धन ध्रुव और ऋण ध्रुव। इसे द्विध्रुव आघूर्ण कहा जाता है। द्विध्रुव आघूर्ण एक सदिश राशि है और इसकी दिशा प्लस से माइनस की ओर होती है। CO2 अणु की संरचना रेखीय होती है। ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता कार्बन से अधिक होती है, तो बंध में उपस्थित इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की ओर शिफ्ट हो जाते हैं और इसी तरह इस बंध में उपस्थित इलेक्ट्रॉन इस ऑक्सीजन की ओर शिफ्ट हो जाते हैं। यहाँ पर इन दोनों बंधों के आघूर्ण एक दूसरे के विपरीत दिशा में होते हैं, तो ये एक दूसरे को कैंसल कर देते हैं। इसका मतलब है कि CO2 अणु का द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होता है और HCl का द्विध्रुव आघूर्ण शून्य नहीं होता है। वे सभी अणु जिनका द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होता है उनको अध्रुवीय अणु कहा जाता है और जिनका द्विध्रुव आघूर्ण शून्य नहीं होता है उन अणुओं को ध्रुवीय अणु कहा जाता है। यह जल का अणुसूत्र है और जल की आकृति मुड़ी हुई होती है। ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता हाइड्रोजन से अधिक होती है, तो बंध में उपस्थित इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की ओर शिफ्ट हो जाते हैं और इसी तरह इस बंध में उपस्थित इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की ओर शिफ्ट हो जाते हैं। इन दोनों का परिणामी आघूर्ण इस दिशा में होता है। जब किसी बिंदु पर दो समान बल विपरीत दिशा में कार्य करते हैं तो परिणामी बल शून्य होता है और जब किसी बिंदु पर दो बल किसी कोण पर कार्य करते हैं तो उन दोनों बलों का परिणामी बल इस तरह से दर्शाते हैं। तो जल के अणु का परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण शून्य नहीं होता, इसी कारण जल ध्रुवीय अणु होता है।
प्रत्येक कार्बन चार सहसंयोजक बंध बनाता है और इन चारों बंधों की व्यवस्था चतुष्फलकीय होती है, मतलब अणु की आकृति चतुष्फलकीय होती। बंध कोण 109.5 डिग्री होता है। सभी बंधों के बीच के कोण समान होते हैं, 109.5 डिग्री होते हैं। यहाँ पर दो बंध इस बोर्ड के तल में होते हैं और यह बंध बोर्ड के तल से पीछे की ओर होता है और यह बंध इस बोर्ड के तल से ऊपर की ओर होता है। जब इस गोल आकृति को इस तरह से काटते हैं तो इसके दो समान भाग हो जाते हैं और ऐसे काटते हैं तो दो समान भाग हो जाते हैं। इसे किसी भी दिशा से आप काट कर दो समान भागों में विभाजित कर सकते हो। इस तरह की संरचनाएं सममित संरचनाएं कहलाती। इस आकृति को हम काट कर दो समान भागों में विभाजित नहीं कर सकते, यह आकृति असममित होती। जब इन चारों बंधों के साथ हाइड्रोजन परमाणु को जोड़ देते हैं तो यह व्यवस्था सममित होती। इन चारों बंधों के आघूर्ण का परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होता है। यह मेथेन है और मेथेन का अणु अध्रुवीय होता है क्योंकि उसका परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होता है। C H three C L, यहाँ पर तीन हाइड्रोजन परमाणु और एक क्लोरीन परमाणु है, तो यह संरचना असममित है क्योंकि इसमें सभी परमाणु समान प्रकार के नहीं है। तो दोस्तों इसका द्विध्रुव आघूर्ण शून्य नहीं होता, यह ध्रुवीय अणु है। सी एच सी एल थ्री यह Chloroform का अणुसूत्र है और इसमें एक हाइड्रोजन परमाणु और तीन क्लोरीन परमाणु होते हैं। इसमें सभी परमाणु समान प्रकार के नहीं होते तो यह असममित होता है, इसका द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होता है। परंतु सी सी एल फोर अणु में कार्बन के साथ जुड़े हुए चारों परमाणु समान प्रकार के होते हैं तो यह संरचना सममित होती है और सममित अणुओं का द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होता है। ये अणु अध्रुवीय होते हैं। सी एच आई थ्री, इसमें तीन हाइड्रोजन परमाणु और एक आयोडीन उपस्थित है, तो यहाँ पर चारों परमाणु समान प्रकार के नहीं है, यह असममित अणु है और असममित अणुओं का द्विध्रुव आघूर्ण शून्य नहीं होता है। तो इसका मतलब है कि हमारा उत्तर सी सी एल फोर होगा।
दोस्तों, द्विध्रुव आघूर्ण केमिस्ट्री का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और इस पर वीडियो बना हुआ है, तो आपको द्विध्रुव आघूर्ण निकालना आना चाहिए। DDT और BHC बनाने की विधि और इनका पूरा नाम बताइए। DDT बनाने के लिए हमें क्लोरोबेंजीन की आवश्यकता होती है। क्लोरोबेंजीन, हमें दो क्लोरोबेंजीन अणुओं की आवश्यकता होती है। बेंजीन के प्रत्येक कार्बन पर हाइड्रोजन परमाणु जुड़े होते हैं, तो आपको क्या करना है, इस चौथे कार्बन पर एक हाइड्रोजन परमाणु को दर्शाना है और इस चौथे कार्बन को पेरा कार्बन कहा जाता है और पेरा को पी से दर्शाते हैं। यहाँ पर दो अणु हैं और इस दूसरे अणु के पेरा कार्बन को पी डैश से दर्शाते हैं और क्लोरोबेंजीन के साथ दूसरा अभिकारक क्लोरल होता है। दोस्तों, क्लोरल में एल की आवाज आती तो यह एल्डिहाइड होता है, C H three C H O. इस दूसरे कार्बन से तीन हाइड्रोजन परमाणु जुड़े होते हैं और इन तीनों हाइड्रोजन परमाणु को हटाकर यहाँ पर तीन क्लोरीन परमाणु जोड़ देते हैं। क्लोरीन से क्लोर और एल्डिहाइड का अनुलग्न एल, इन दोनों को मिलाकर इसका नाम रखा जाता है क्लोरल। अभिक्रिया को समझने के लिए क्लोरल के सूत्र को उल्टा करके लिखते हैं, C H O C C L three. आप चाहे तो इसकी पूरी संरचना बना सकते हो। एल्डिहाइड की संरचना में ऑक्सीजन होता है, डबल बॉन्ड के साथ कार्बन के साथ जुड़ा होता है सी एच ओ, और इस दूसरे कार्बन के साथ तीन क्लोरीन परमाणु जुड़े होते हैं। क्लोरोबेंजीन और क्लोरल, इन दोनों के मिश्रण को सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में गर्म करते हैं। सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल निर्जलीकारक होता है। यहाँ पर निर्जलीकरण अभिक्रिया होती है। निर्जलीकरण का मतलब है किसी पदार्थ से जल के अणु का बाहर निकलना, नी फॉर निकलना और जली फॉर जल, जल का निकलना निर्जलीकरण कहलाता है। तो DDT बनाने के लिए आपको क्या याद रखना है, इन दोनों अभिकारक के नाम और सूत्र याद रखना है। अब आपको क्या करना है, इन दोनों अणुओं के बीच में से जल का एक अणु बाहर निकालना है। ये दोनों हाइड्रोजन परमाणु ऑक्सीजन के साथ जुड़कर बाहर निकल जाते हैं।
और कार्बन के इन दोनों बंधों के साथ क्लोरोबेंजीन के अणुओं को जोड़ देते हैं। इसे हम सी एच लिख देते हैं। यहाँ पर दो कार्बन परमाणुओं की एक लंबी चेन है। दो कार्बन को एथ कहा जाता है और इनके बीच एकल बंध होता है और एकल बंध का अनुलग्न एन होता है। बेंजीन में छह कार्बन परमाणु और छह हाइड्रोजन परमाणु होते हैं। जब यहाँ से एक हाइड्रोजन परमाणु को हटा देते हैं तो इस समूह को फेनिल कहा जाता है और इसे इस तरह से लिखा जाता है। इस चौथे कार्बन परमाणु के साथ हम क्लोरीन को जोड़ देते हैं तो इसका नाम होगा क्लोरोफेनिल। चौथे कार्बन को पेरा कहा जाता है तो इसका नाम है पैराक्लोरोफेनिल। यहाँ पर दो पैराक्लोरोफेनिल है, इसे हम पी मान लेते हैं और इसे हम पी डैश मान लेते हैं। दो क्लोरो डाइक्लोरो, दो फेनिल डाइफेनिल, और इन दोनों क्लोरो की स्थिति पेरा कार्बन पर होती, तो स्थिति को यहाँ पर हम लिख देते हैं। यहाँ पर तीन क्लोरो होते हैं, मतलब ट्राई क्लोरो होता है। डाइक्लोरो का डी, डाइफेनिल का डी और ट्राइक्लोरोएथेन का टी, इसका संक्षिप्त नाम DDT होता है। BHC benzene hexachloride. जब बेंजीन की अभिक्रिया पराबैंगनी प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरीन के साथ की जाती है, अल्ट्रावायलेट पराबैंगनी प्रकाश की उपस्थिति में बेंजीन की अभिक्रिया क्लोरीन के साथ करते हैं। हेक्साक्लोराइड, यहाँ पर क्लोरीन परमाणुओं की संख्या छह होती है तो बेंजीन हेक्साक्लोराइड बनता है। यह अभिक्रिया योगात्मक अभिक्रिया है, इस बात का ध्यान रखना। बेंजीन में छह कार्बन परमाणु इस तरह से जुड़े होते हैं। यहाँ पर एक सिग्मा बंध और एक पाई बंध होता है। पाई बंध दुर्बल होता है और यह बंध प्रकाश की उपस्थिति में टूट जाता है और छह क्लोरीन परमाणु इन छह कार्बन परमाणुओं के साथ जुड़ जाते हैं। बेंजीन हेक्साक्लोराइड, और इसे इस तरह से दर्शाते हैं। इसे इस तरह भी लिख सकते हैं। यहाँ पर छह कार्बन और छह हाइड्रोजन परमाणु होते हैं।
इसमें छह कार्बन, छह हाइड्रोजन परमाणु और छह क्लोरीन होते हैं। दोस्तों, इन दोनों यौगिकों का उपयोग कीटनाशक के रूप में किया जाता है। अगला प्रश्न, आईयूपीएसी नाम बताइए। दोस्तों, आईयूपीएसी नामकरण बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। आईयूपीएसी नामकरण पर प्लेलिस्ट बना हुआ है। आईयूपीएसी नाम के तीन भाग होते हैं। बीच में जनक श्रृंखला का आईयूपीएसी नाम लिखते हैं। यह कार्बन परमाणुओं की लंबी श्रृंखला होती है और इसके नाम से पहले शाखाओं का नाम लिखा जाता है, प्रतिस्थापी शाखाओं का नाम लिखा जाता है। जैसे यहाँ पर दो प्रतिस्थापी शाखाएं। और यदि इस यौगिक में क्रियात्मक समूह उपस्थित है तो क्रियात्मक समूह का नाम जनक श्रृंखला के बाद लिखा जाता है। यहाँ पर क्रियात्मक समूह अनुपस्थित है तो हम क्रियात्मक समूह का नाम हटा देते हैं। सबसे पहले हम जनक श्रृंखला का नाम लिखते हैं। कार्बन परमाणुओं की लंबी श्रृंखला को जनक श्रृंखला कहा जाता है। यहाँ पर चार कार्बन परमाणुओं की एक लंबी श्रृंखला है जिसे ब्यूट कहा जाता है और इनके बीच एकल बंध होता है। कार्बन परमाणुओं के बीच एकल बंध के लिए अनुलग्न एन लिखा जाता है। तो इस लंबी कार्बन परमाणुओं की श्रृंखला का नाम ब्यूटेन है। One two three four, two bromo three chloro, दूसरे कार्बन पर ब्रोमो, तीसरे कार्बन पर क्लोरो। वन टू थ्री फोर, दूसरे कार्बन पर क्लोरो और तीसरे कार्बन पर ब्रोमो। इन दोनों शाखाओं की स्थितियां समान हैं। जब भिन्न भिन्न प्रकार की प्रतिस्थापी शाखाओं की स्थितियां समान होती है तो नंबर उस ओर से दिए जाते हैं जिस ओर शाखा का नाम अंग्रेजी में पहले आता है। ब्रोमो बी से प्रारंभ होता है और क्लोरो सी से प्रारंभ होता है। अंग्रेजी में बी पहले आता है तो हमें इस ओर से नंबर देना चाहिए। अब हम इसका नाम लिख सकते हैं। ब्रोमो अंग्रेजी में पहले आता है तो इसका नाम पहले लिखते हैं टू ब्रोमो, दूसरे कार्बन पर ब्रोमो और तीसरे कार्बन पर क्लोरो। तो इसका आईयूपीएसी नाम होगा two bromo three chloro butane. दोस्तों, नाम वाली अभिक्रियाएं परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। दोस्तों, यह विकार्बोक्सिलीकरण अभिक्रिया है। इसका मतलब क्या होता है? CO2 अणु का बाहर निकलना।
यह कार्बोक्सिलिक अम्ल है और यहाँ से हाइड्रोजन को हटाकर सिल्वर को जोड़ देते हैं तो इसे कार्बोक्सिलिक अम्ल का सिल्वर लवण कहा जाता है। इसकी अभिक्रिया ब्रोमीन के साथ की जाती है। यह अभिक्रिया C C L four carbon tetrachloride की उपस्थिति में होती है। यहाँ पर दो ब्रोमीन एक सहसंयोजक बंध द्वारा आपस में जुड़े होते हैं। इस लवण में से एक सी ओ टू अणु बाहर निकल जाता है और सिल्वर का एक परमाणु ब्रोमीन के साथ जुड़कर सिल्वर ब्रोमाइड बनाता है और अल्किल समूह दूसरे ब्रोमीन परमाणु के साथ जुड़कर अल्किल ब्रोमाइड बनाता है और यह इस अभिक्रिया का महत्वपूर्ण उत्पाद है। जब हम इस आर के स्थान पर सी एच थ्री लेते हैं तो मैथिल ब्रोमाइड बनता है और जब इसके स्थान पर एथिल लेते हैं तो एथिल ब्रोमाइड बनता है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, Chloroform को वायु में खुला छोड़ने पर कौन सी गैस बनती है और क्यों बनती है? C H C L three chloroform वायु में खुला छोड़ने पर यह प्रकाश की उपस्थिति में वायु से क्रिया करता है। इस अभिक्रिया में Chloroform के दो अणु भाग लेते हैं और इन दोनों अणुओं को इस तरह से लिख सकते हैं। ऑक्सीजन गैस के अणु में दो ऑक्सीजन परमाणु इस तरह से आपस में जुड़े होते हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ से एक क्लोरीन और एक हाइड्रोजन परमाणु को निकालना है और इन दोनों कार्बन परमाणुओं के साथ इन दोनों ऑक्सीजन परमाणुओं को जोड़ना है। ऑक्सीजन परमाणु की संयोजकता दो होती है या दो बंध बनाती है, तो एक ऑक्सीजन इन दोनों बंधों के साथ इस कार्बन परमाणु के साथ जुड़ जाती है और इसी तरह दूसरी ऑक्सीजन इन दोनों बंधों के साथ इस कार्बन परमाणु के साथ जुड़ जाती है। इस तरह से यहाँ पर इसके दो अणु प्राप्त होते हैं, सी ओ सी एल टू और एच सी एल के दो अणु प्राप्त होते हैं।
तो प्रकाश और वायु की उपस्थिति में Chloroform के साथ ऑक्सीजन जुड़ जाती है, इसका ऑक्सीकरण हो जाता है। फलस्वरूप एक विषैली गैस बनती है। इस गैस का नाम फॉस्जीन है या विषैली प्रकृति की होती है। सीओ समूह को कार्बोनिल कहा जाता है। तो फॉस्जीन गैस का एक और नाम कार्बोनिल क्लोराइड होता है। जब यह गैस बनती है तो Chloroform अशुद्ध हो जाता है और इस अशुद्ध Chloroform का उपयोग निश्चेतक के रूप में नहीं किया जा सकता। निश्चेतक का मतलब क्या होता है? जब ऑपरेशन करते हैं तो जिस अंग का ऑपरेशन करते हैं उस अंग को शून्य किया जाता है और इसके लिए Chloroform का उपयोग होता है, परंतु Chloroform शुद्ध होना चाहिए। Chloroform के ऑक्सीकरण को रोकने के लिए हमें क्या करना होगा? इस तरह के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। Chloroform को प्रकाश और वायु से बचाना होगा। इसके लिए Chloroform को गहरे रंग की बोतल में भरा जाता है, जिसका रंग गहरा होता है, रंगीन बोतल में भरा जाता है। यदि Chloroform की बोतल में फॉस्जीन गैस बन जाती है तो इसमें एक प्रतिशत एथिल अल्कोहल मिलाया जाता है। एथिल अल्कोहल के दो अणु फॉस्जीन गैस के साथ अभिक्रिया करते हैं। फॉस्जीन का एक क्लोरीन इस एक हाइड्रोजन के साथ और दूसरा क्लोरीन इस दूसरे अणु की इस हाइड्रोजन के साथ अलग हो जाता है और C two H five carbon one two three तीन ऑक्सीजन, इसे कार्बोनेट कहा जाता है और इसे एथिल कहा जाता है, तो इसका नाम एथिल कार्बोनेट है। और दोस्तों यह विषैला नहीं होता है। तो यदि Chloroform की बोतल में फॉस्जीन गैस बन जाती तो एथिल अल्कोहल उस गैस से अभिक्रिया करके उसके विषैले प्रभाव को समाप्त कर देता है और एथिल कार्बोनेट बनाता है।